Welcome to top ten current affair questions. तो कई बार मैं आपको दिखाई देता हूँ, कई बार नहीं देता हूँ, तो उसके पीछे रीज़न है कि कई बार तो मैं शूट शूट कर लेता हूँ स्टूडियो में और कई बार शूट करना पड़ता है ट्रैवलिंग के दौरान। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक कहाँ हुई है? तो साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक लक्षद्वीप के अंदर हुई है। तो लक्षद्वीप इंडिया का ही एक क्या है, आइलैंड है, जो कि ये इंडिया है, ठीक है। तो यहाँ पर है लक्षद्वीप और ये छोटे छोटे टापुओं में है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इधर कौन सा सागर है? तो इधर है अरब सागर, और इधर कौन है? इधर है बंगाल की खाड़ी, और यहाँ पर है श्रीलंका। और इसको श्रीलंका को भारत से अलग कौन सी संधि करती है? तो पाक जल संधि करती है। कौन सी जल संधि? पाक जल संधि। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहाँ बन बनकर तैयार हुआ है? तो जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में बनकर तैयार हुआ है। और जम्मू कश्मीर से लद्दाख अलग कब हुआ? तो 2019 में हुआ है। और जम्मू कश्मीर के अंदर जो धारा 370 है उसके कुछ भागों को हटा दिया गया है। जैसे कि अब भारत के जो अन्य नागरिक हैं, अन्य राज्यों के जो नागरिक हैं, वो भी जम्मू कश्मीर में जाकर निवास कर सकते हैं। पहले ऐसा नहीं था, और वहाँ पर ज़मीन भी खरीद सकते हैं। तो भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो जम्मू कश्मीर में बनकर तैयार हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ए के मोहंती परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट है, इन्फोसिस को पीछे छोड़ भारत की छठी मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? तो वो बनी है आईटीसी। तो आप आईटीसी का फुल फॉर्म मुझे बताइए क्या है। और इन्फोसिस का अभी हाल ही के अंदर इनके जो शेयर्स की जो शेयर्स का जो मूल्य है वो नीचे गिर गया था, इस वजह से इन्फोसिस को पीछे छोड़ आईटीसी छठी मूल्यवान कंपनी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन हैदराबाद में किया गया है। और हैदराबाद किसकी राजधानी है? तेलंगाना की राजधानी है। और तेलंगाना राज्य आंध्र प्रदेश से अलग होकर 2014 में अस्तित्व में आया था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फूड कॉन्क्लेव का मतलब यहाँ पर यह होता है कि सभी तरह के लगभग तेलंगाना के अंदर मौजूद, हैदराबाद के अंदर मौजूद और देश के सभी राज्यों के अंदर से मौजूद जो इम्पोर्टेंट और जो क्वालिटी के जो फूड है उनको यहाँ पर प्रदर्शित किया जाता है। यानी एक तरह से फूड मेला ये है, क्या? फूड फेयर। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूरोप में रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश जो बन गया है वो है इंडिया। कौन बन गया है? इंडिया बन गया है। और ये यूरोप के अंदर किसका? रिफाइंड ईंधन का, रिफाइंड ईंधन का। नेक्स्ट है, आरबीआई के अनुसार कौन सा राज्य लगातार तीसरे वर्ष भी बाजारी उधारी में शीर्ष पर रहा है? मतलब अपने राज्य में जो लोन देने की जो रेट है उसमें सर्वाधिक लोन जिस राज्य ने प्रोवाइड किया है अपने नागरिकों को, तो वो है तमिलनाडु। तो तमिलनाडु राज्य जो है वो आरबीआई के अनुसार लगातार तीसरे साल सबसे ज़्यादा लोन देने वाला राज्य बन गया है।
नेक्स्ट है, डिंग लिरेन किस देश के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बन गए हैं? तो वो है चीन के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बन गए हैं डिंग लिरेन। अब क्योंकि ये चाइना के पहले बने हैं विश्व शतरंज चैंपियन, इसलिए ये नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इंडिया के कौन है विश्व चैंपियन? तो ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सौराष्ट्र-तमिल संगमप्रशस्ति पुस्तक का विमोचन किया है? अरे यार, अब बुक का विमोचन भी कौन करेगा? नरेंद्र मोदी करेगा। हैं, रेल का, रेल को हरी झंडी कौन दिखाएगा? नरेंद्र मोदी करेगा। ठीक है, किसी सूचना प्रसारण मंत्रालय का कोई भी ऐप लॉन्च करेगा तब भी नरेंद्र मोदी करेगा। हैं, कुछ भी काम हो नरेंद्र मोदी करेगा। आपको पता भी है रेल मंत्री कौन है, स्वास्थ्य मंत्री कौन है, सड़क मंत्री कौन है, सूचना प्रसारण मंत्री कौन है। मतलब हर जगह नरेंद्र मोदी मोदी मोदी। अब तो इतना इरिटेशन होने लग गया है इस नाम से और इस चेहरे से कि मतलब आप बता नहीं सकता मैं। मतलब इनको भी मौका देना चाहिए, सूचना प्रसारण मंत्रालय को भी मौका देना चाहिए, ठीक है, और रेल मंत्रालय के जो मंत्री हैं उनको भी मौका देना चाहिए उद्घाटन करने का। हर चीज़ के अंदर भैंस की टांग, हर चीज़ के अंदर। तो आपका क्या विचार है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट है, अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीती है? तो अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 सर्जियो पेरेज ने जीती है। और अजरबैजान की जो राजधानी है वो क्या नाम है? बाकू। अजरबैजान की राजधानी का नाम है बाकू। तो अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीती है? तो सर्जियो पेरेज ने जीती है। तो ये थे हमारे top 10 current affair question. I hope आपको पसंद आए होंगे। Thank you so much. और इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए।